हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि बकरियों को SHARKOFERROL-Vet देने के फ़ायदे, यानी आप अपनी जो बकरे हैं, बकरियां हैं, उनको यदि आप भेड़ बकरियां हैं या बकरों हैं उनको पिलाने के फ़ायदे कब होंगे, कब कैसे देना चाहिए, कितनी डोज देनी चाहिए। जो आपको शार्कोफेरोल यदि आप अपने पशु में उपयोग करेंगे, जो भेड़ बकरियां हैं उनमें उपयोग करेंगे तो कितना बेनिफिट देखने को मिलेगा। बहुत इस तरह के जो भेड़ पालक हैं, बकरी पालक हैं, उनके कमेंट्स भी आते हैं कि सर हम हमारी भेड़ बकरियों को क्या शार्कोफेरोल दे सकते हैं क्या। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा कि यदि आप अपनी भेड़ बकरियों को यदि आप शार्कोफेरोल देते हैं तो किस तरह की स्थिति में देंगे तो आपको ज़्यादा बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है और क्या नुकसान आपकी भेड़ बकरियों में नहीं होगा। वीडियो ज़रूर लंबी होगी, लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं जितने जो भेड़ पालक बकरी पालक, तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपकी भेड़ बकरियों में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत देखने को ना मिले। देखो, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो दिख रही है शार्कोफेरोल, जिस तरह से ये शार्कोफेरोल है, इसके अंदर क्या क्या आता है ताकि आपकी भेड़ बकरियों में ज़्यादा बिन। सबसे पहले तो ये कि जो SHARKOFERROL-Vet आता है इसके अंदर मिला हुआ क्या आता है, तो जो मैं आपको दिखाऊं तो इसके अंदर मिला हुआ आता है जिस तरह से कैल्शियम ग्लूकोनेट इसके अंदर मिला हुआ आता है, फेरिक आता है यानी आयरन आता है इसके अंदर मिला हुआ, और साथ में कॉपर सल्फेट है, कोबाल्ट क्लोराइड है, साथ में इसके अंदर निकोटिनामाइड है, बायोटिन्स हैं, फोलिक एसिड है, साइनोकोबालामिन यानी विटामिन बी बारह भी इसके अंदर मिली हुई होती है, जो कि आपकी भेड़ बकरियों के लिए ये शार्कोफेरोल है एक तरह का रामबाण है। अब देना कैसे है, किस तरह की स्थिति में आप इस शार्कोफेरोल का उपयोग कर सकते हैं, तो ये शार्कोफेरोल यदि आपकी जैसे भेड़ बकरियां कमज़ोर हैं, कमज़ोरी से उबारना है, जिनको मोटा तगड़ा करना है, अच्छी शाइनिंग लानी है, बीमार ना हो, तो इस तरह की स्थिति से आप अपनी भेड़ बकरियों को ये देख करके बचा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर मल्टीबेस्ट विटामिन्स, आयरन्स, जो मैंने बताया कि कॉपर कैल्शियम सप्लीमेंट आता है, जो कि लगभग लगभग सभी तरह के पशुओं में आप इस शार्कोफेरोल का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन यदि आप जैसे बकरे हैं, बकरों का यदि आप वजन बढ़ाना चाहते हैं, उनकी ग्रोथ करना चाहते हैं या बकरों के शरीर पर अच्छी शाइनिंग लाना चाहते हैं, तो उस स्थिति में यदि आप इसका उपयोग करते हैं बकरों में भी, तो ईद के बकरे जैसे तैयार कर रहे हैं तो उन्हें भी आप यदि ये देंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपके जो बकरे बकरियां हैं उनमें देखने को मिलेगा। इसी तरह से यदि आपके जैसे तरह से बकरे हैं या बकरियां हैं जो खुद का पैसा पीती हैं, मिट्टी खा रही हैं, प्लास्टिक खाती हैं, चमड़ा खाती हैं या खाद्य वस्तुएं खाती हैं, खाने का मतलब है कि खाने वाली चीज़ें तो खा नहीं रही हैं, अक्सर चीज़ें यदि वो खा रही हैं तो उस स्थिति में आप इसका उपयोग ज़रूर करवाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर बहुत अच्छा रिजल्ट आपके जो भेड़ बकरियां हैं उनमें, बकरे बकरियां हैं उनमें देखने को मिलता है और रिजल्ट भी अच्छा है यदि आप उनमें उपयोग करते हैं तो।
इसी के साथ साथ इसका उपयोग यदि जिस तरह से यदि आयरन डेफिशिएंसी हो गई या कोई इस तरह की जो डिजीज़ हो गई आपकी भेड़ बकरियों में, जहाँ पर आपकी भेड़ बकरियों में ब्लड की कमी आ गई, खून की कमी आ गई, जिसकी वजह से बकरियाँ कमज़ोर हो गई, बैठ गई, खड़ी नहीं हो पा रही हैं, तो वहाँ पर आप इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। जो बैठी बकरियाँ यदि आप उन्हें खड़ा करना चाहते हैं तो। इसी तरह से दूध देने वाली जो बकरियाँ हैं उनमें दूध की मात्रा डाउन हो गई। जिस तरह से गर्मियों का मौसम है उसके अंदर यदि आपकी बकरियाँ बहुत ज़्यादा गर्मी में चपेट में आ गई या स्ट्रेस में आ गई, तनाव में आ गई बकरियाँ, या लू लपेट की चपेट में आ गई हैं, तो वहाँ पर भी आप इस सार्कोफेरोल का उपयोग आप अपनी भेड़ बकरियों में करा सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट भेड़ बकरियों में देखने को मिलता है और किसी भी तरह का नुकसान आपकी भेड़ बकरियों में नहीं करता है। देखो ये सार्कोफेरोल क्या करती है कि यदि आपकी भेड़ बकरियों में विटामिन की जरूरत होगी तो उनकी पूर्ति करेगी, आयरन टॉनिक की भी जरूरत करेगी। साथ साथ में यदि आपकी भेड़ बकरियों में अदर कोई इस तरह की दिक्कत है, कैल्शियम की दिक्कत आ गई जिसकी वजह से बकरियां ग्रोथ नहीं कर पा रही हैं, वजन नहीं ले पा रही हैं या जिनकी हाइट नहीं बढ़ पा रही है, तो उस स्थिति में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। साथ में यदि आपकी भेड़ बकरियों में जिस प्रकार से जू है, चिच्चड़ है, किलनी है, एक्सटर्नल पैरासाइट हैं जो कि भेड़ बकरियों के शरीर पर लगी रहती हैं, जो बकरियों का खून चूस लेती हैं, तो उस स्थिति में उसकी वजह से कई तरह की जो बीमारी होगी तो वहाँ पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि आपकी भेड़ बकरियाँ स्वस्थ हैं तो भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि आपकी भेड़ बकरियाँ प्रेग्नेंट हैं तो भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि आप जो बकरे हैं उनमें आप वजन बढ़ाने के लिए जो आपको इस तरह के जो फीड सप्लीमेंट, लिक्विड या उनका उपयोग यदि आप अपने बकरों में करते हैं तो उस स्थिति में भी आप इनका उपयोग कर सकते हैं सपोर्ट थेरेपी के तौर पर। अच्छा रिजल्ट आपके बकरों में देखने को मिलेगा। अब देखो इसकी डोज क्या होती है। डोज ये है कि जैसे भेड़ बकरियां अडल्ट हैं, बड़ी भेड़ बकरियां हैं जिनका वजन 30 केजी यानी 20 केजी से ज़्यादा है, तो इन्हें आप 10 ग्राम से लेकर के 15 ग्राम पर डे, यानी 10 ग्राम से लेकर के 15 ग्राम पर डे, इससे ज़्यादा डोज आपको नहीं देनी है। यदि आपको अच्छा रिजल्ट यदि लेना है तो 10 से 15 ग्राम देंगे तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसकी डोज कभी भी आपको ज़्यादा नहीं देनी चाहिए। डोज यदि आप लिमिट में रखते हैं, सही मात्रा में रखते हैं तो रिजल्ट अच्छा मिलता है। देना किस में है, पानी में घोल करके। जिस प्रकार से चटनी के रूप में आती है, च्यवनप्राश आता है, तो आप इसे पानी में घोल लें। चाहे एक चम्मच ली, एक चम्मच 10 से 15 ग्राम की होगी, वह चम्मच लेकर के आप उसे पानी में घोल लें। पानी में घोल करके आप अपनी भेड़ बकरियों को पानी के साथ पिला सकते हैं, या वैसे आप डायरेक्ट ओरली भी दे सकते हैं, वैसे नहीं ले रही हैं तो, या कोई भी बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं जिसके अंदर, तो उसमें भी आप मिक्स करके पानी के साथ आप उनमें आप उन्हें पिला सकते हैं। इसी तरह से इसका उपयोग यदि आपकी जिस प्रकार से भेड़ बकरियां हैं या अदर कोई इस तरह की दिक्कतें हैं जिनमें भेड़ बकरियां जो आपकी सही समय पर हीट में नहीं आ पा रही हैं, ठहर नहीं रही हैं, यानी गर्भ नहीं ठहर रही हैं, इनका बार बार अबॉर्शन होता है या प्रॉपर हीट में नहीं आ पा रही हैं, यदि बकरियां हीट में नहीं आ पाती या हीट में आ जाएं तो ठहर नहीं पाती, तो उस स्थिति में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। बकरियों को हीट में लाने में, गर्भ ठहराने में और उनकी इम्यूनिटी बढ़ाने में इस सार्कोफेरोल का उपयोग किया जाता है। जो आपकी जो बकरियां हैं उनको भी आप उपयोग कर सकते हैं। रही बात ये आप छोटे से छोटे भेड़ बकरियों से लेकर के बड़ी भेड़ बकरियों में उपयोग कर सकते हैं। यदि आपकी गाय जो भेड़ बकरियाँ हैं बीमार हो गई हैं, जिसकी वजह से कई इस तरह की जो बीमारियां हो गई, जिसकी वजह से भेड़ बकरियां कमज़ोर हो गई हैं, तो वहाँ पर आप इसका उपयोग करें। कोई बैक्टीरियल है, वायरल डिजीज़ है या प्रोटोजोआ जनित रोग हो गया है किसी भी तरह की, तो उस स्थिति में आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। या यदि आपकी भेड़ बकरियों में पेशाब के साथ या वैसे गोबर के जो मींगनियाँ हैं उनके साथ या डायरिया दस्त हो गया उनके साथ यदि खून ज़्यादा आ गया, तो उस स्थिति में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं ताकि वह उनको कंट्रोल कर सके। कहने का मतलब है कि ये किसी भी तरह की डिजीज़ है, कोई भी डिजीज़ यदि आपकी भेड़ बकरियों में हो जाती है तो उनमें आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि सार्कोफेरोल आती है, वेट आती है, उसका उपयोग भेड़ बकरियों में कैसे करना चाहिए, जो कि एक एलएमबी की आती है। नुकसान इसका किसी तरह का नहीं है, फ़ायदा ही फ़ायदा आपकी भेड़ बकरियों में देखने को मिलता है यदि आप इसका सही और सही तरीके से यदि उपयोग करते हैं। तो इसका उपयोग यदि आप सभी तरह के जो बकरे बकरियाँ हैं, भेड़ हैं, प्रेगनेंट हैं, नॉन हैं, सभी में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। किसी भी तरह की कोई डिजीज़ है उसमें आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर, या वैसे यदि नॉर्मल है यदि आपकी भेड़ बकरियां तो भी, कहने का मतलब है कि किसी भी तरह से यदि आप अपनी भेड़ बकरियों में आप इनका उपयोग करवाते हैं तो नुकसान तो आपको देखने को नहीं मिलेगा, बट रिजल्ट रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तब आप अच्छी तरह से समझे होंगे SHARKOFERROL-VET देंगे तो आपकी भेड़ बकरियों में कितना बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि एक तरह का फीड सप्लीमेंट ही है। तो जितने जो भेड़ पालक हैं, बकरी पालक हैं, उनके पास ये वीडियो शेयर कर दें और जो पहली बार जुड़े हैं लाइक और सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।